दोस्तो तुसी सुन जा रहे हो एंटन चेक्खव दी लिखी कहाणी डाकिया इस कहाणी ता पंजाब्यों वाद चर्ण गेलने कीता है अते अवाज है जक सीर दी रात बहुत बीच चुकी सी तिन वाजरेशन डाकिया अपनी स्वेर्धी ड्यूटी ते जान दी त्यारी तकरीबन मुकमल कार चुक्या सी हाथ वीच जंगाली करपान वर्धी जोते गर्म ओवरकोट चडाई सिर्थे डाकाने दी मोर लगगी टोपी पैन ओ उडीग रहा सी के ड्राइवर डाक दे सब थैले तिन कोड़या वाली गड़ी वीच लाद देवे जो हुने द्रवादे उत्याके खड़ी होई सी उन इंद्रे दा मार्या पोस्ट मास्टर आपनी कुर्सी उते बैठा उंग रहा सी उसदी कुर्सी मेजगोल यहों रखी होई सी जिवें ओ काउंटर दे सामने बैठा होवे ओ एक फारम पार रहा सी ते फारम तो नजर उठाए बिना उसने डाक ये नूं केहा मेरे विद्यार्ती पती जेने बहुत जरूरी रेलवे स्टेशन ते पुझनाए हो अपनी मागुल पिंड जारे आए मैंनू पताए के कनूनी तो और ते डाक गटी वेच किसे प्राइवेट स्वारी नू बठोना मनाए पर की करिये इस मुंडे वास ते वक्रा कोड़ा गड़ी कार नलो ता चंगाए ये तेरे नल मुफ्त वेचे चला जावे एक नातियव कोई गाल होई ता देखांगे गड़ी ते आ रहा है वेड़े विचो कोजवान दी वास सुनाई दिती ठीक है चल फिर पोस्ट मास्टर ने केहा अज गड़ी हाक का कौन ते आए गला जोग डाकी ने जवाब दिता चल रसीद हो ते कुगी मार ते निकल डाकी ने रसीद हो ते दस्ट खत की ते ते बार चल आ गया हने रेकारन चाहे साफ नजर नहीं सी आ रहा पर एक कोड़ा गड़ी दा खाका जहा दिखाई दे रहा सी तिन कोड़े अहिल खड़े सान सिवाए ती जे ट्रेस कोड़े दे जिस्दे सिरहलां दी वजा नल कदे कदे टलियां दी तुनकार सुनाई दिन दी सी ठे कोड़ा गड़ी दे कोचवान दा जो पाइप पी रहा सी मग दे तंबाकु दी चामक हनेरे विच एदर तो उदर अंदी नजर आ रही थी कदे ए चामक बुझ जान दी पर जिवें ही कोचवान काश खिच दा तंबाकु दा अंग्यारा फिर मगना शुरू कर देंदा ते कि एने खता नाल परे अपने थेल्यानू तक के जरा हेठा गीता ते अपनी जंगाली पुरानी जंग दी निशानी तलवार होना दे उत्ते राख देती ते एक तक ते उत्ते जो बैंच दा काम दे रहा सी बैठ गया मुंडामियोदे मगर अंदर जा वड़या अते अचानक उस दीकूणियोंनू लाग जान कान कबराड ते निमरता नाल गया हा जी माफ करना एनी देर विच पोस्ट मास्टर वर्दी दी प्रवा की ते बिना रात दे गाउन ते पैरां वेचे स्लीपर पैनी बार निकलाया ते बाकी सारे नूमी मिरे वलनों प्यार देना ते तू इगनातियव पुलना जाई के तू बिस्तरेत सोव तू पारसल देना है अच्छा फिर पोस्ट मास्टर ने केहा ते कोचवान नू इशारा कीता ते ओ चारल पै कोचवान ने हलक के जहे लगावनू चाटका देता ज पावनाल एक जबान होके वज्जन लगिया कोचवान ने अपनी सीट उते खड़के ट्रेश को डेदी पिठो उते हलके जहे चाब को लगाया ते गड़ी कच्छे पहे ते खोखली वाजगार देया अपनी मंदिल वाल रवानना हो गई शैर सुता प्यासी वड़ी साटके दे दोमें पास्यां ते मकान आथे काले द्रक्ट सान ते जराजनी वी रोशनी दखाई नी दिन दी सी असमान तार्या नाल टक्या होया सी किते किते बदलोटिया तैर्या सान ते पूरबदी गुठवे चे जालदी ही पौफुटन वाली सी ओथे चंददी फाडी हने सिली सी ते इस विचो पत चड़दी मैं कंदी सी स्कूली मुंडे ने जो अपनी मुफ्त स्वारीली डाकिया दा एहसान मंद सी निहायत ही अदब नाल गल शुरू की थी जे गर्मी दा मौसम होंदा ता हुन तक खासी रोशनी हो चुकी होंदी पर इस वक ता सवेर्दे मुंडे ने असमान वाल वेख्या ते गल जारी रखी असमान वेख्ये पता लागी जानदा है के पत चड़ आ गई है उदर वेखो सज्जेवल ओ एक कतार वीचे तेन तारे नजर आ रहे ने इनू शिकारी तारा मंदल कहिंदे ने जो साधे अर्ध गोले विचे स्तंबर द मीने वेच नदर आउन लाग पैंदाई डाकिये ने अपने हाथ आस्तीना विचे कर ले ते अपना चेरा गरम कोड़ दे कालर नाल होर ठाक लिया ना कोई हरकत की थी ते ना ही असमान वाल वेख्या जाहिर सी के उसने शिकारी तारा मंदल ते किसे वी तारे वेचे कोई दि ना सक्या बड़ी सर्दी है हुनता स्वेर होर जानी चाहि दिये अंकल तो नू पताए सूर्ज के सवेले निकल दा की दाकिये ने पुच्या सूर्ज दिकल किनने वजे निकल दाए कोचवान ने जवाब दता आही पांचे वजे दाक गड़ी हुन शैर बनने तो बार आ सड़क दे दोनने पास से जाता चोटे-चोटे करांदे बार लगी यां साबदियान यां क्यारियां सान जा एक का दे द्रक्त बाकी हर चीज कालख दे ले बादे विच लुकी होई सी खुली फिदा वेच चानवी कुझ वड़ा वड़ा जया लाग रहा सी ते तारे मीं थो याख हो गया खोड़ा अन दी रफतार मी काथ हो गया तालीयां एमें चुप हो गया जिमें सार्धिनल जाम गया होन पाणी दी चपचप होंदी ता तारांदा अक्स एमें नजर होंदा जिमें ओकोड़यां दे सुम्मा हेठ गड़ी दे पज्या दे गर्द नाच कार रहे होंद। सिर्फ दास मेंटा बाद फिर कालख इस कदर वाद गई सी के ना ता चान दी चान ना सितार्यां दी चमक विखाई पेंदी। दागड़ी होंद जंगल विच दाखल हो चुकी सी। देवदार दे द्राख्तां दिया नुकेलियां टानियां मुंदे दी तोपी नाल ओल्ज रह सिक्षाण ओ वारवार मकडी दे जाले अपने चेरे तो हटा रहा सी। गड़ी दे पईए, ते कोड़यां दे सुम। द्राख्तां दिया मोटियां मोटिया जड़ा अल ठकर आ रहे सी। ते कोड़ा गड़ी एक मखमूर प्यक्ण दी दिक्डोले खान दी बैक्दी बैक्द चल रही सी वेह के क्यों नी चलंदा गड़ी सडकते रह बिलकुल कनारेते को चली जा रहा डाकिये ने निहाइत क्रोध पर ये वाज विच कोजवान नू डांटया इनन टाणिया ने ता मेरा चेरा पान देता गड़ी नू सज्जे राख अजे डाकिये दा फिक्रा मुकमल भी नहीं होया सी के गड़ी नू अचानक चटका जया लग गया जिवें किसे मरीज नू मिर्गी दा दोरा पय गया होवे गड़ी दे एक कंपनी जही तारी होई ते ओ पहला एक पास से ते फिर दूजे पास से चुगी जिवें डिगणी लगई होवे पर अचानक बेहद तेजी नाल चंगल दे कच्चे रास्ते दे अगड़ी लगदा सी जिवें कोड़ी ने किसे ड्राउनी चीज नू वेख ले होवे ते उस दे डर तो फ्रार होना चंदे होना कोचवान चिक्या ओए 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 ओखड तेरी ओणे कोड़ी नू गाला देनिया शुड़ू कार देतिया मुन्डा बुरी तरा डार ग्या सी ओणे अग्गे चोके कोई सारा लब्बन दी कोशिश कीती प्राम्तु चमड़े दे गिल्ले थेलने तो उस दे हाथा तेल क्रेशान ओणे कोचवान दे कोड़ी पेटी फड़नी चाई मगर कोचवान खुद इस तरा हिच को लेखा रहा सी के लगदा सी ओँ हुने गड़ी तो हे ना डेग पएगा पञ्या दी गड़ गड़ ते गड़ी दी कड़ कड़ दे रोले विच दोना ने तलवार दे डिगंदी आवाद सुनी ते इस दे तुर्त बाद के से पारी जही चीज़ दे जोर ना डिगंदी आवाद आई रुको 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 कोचवान दी आवाद वज़ खौफ ते बेचैनी तो में शामल सन गड़ी बुरी तरह हिचको ले खा रही सी मुन्ड दसर कोचवान दी सीट नाल टकराया ते फिर दूजे पल उस दी कमर गड़ी दे हफास्ती तकते उते इनी जोर ना लगी कि उस दिया चीख का निकल गन्या मुन्ड ने दोवाँ हथा नाल टाकते नूँ फड़या तांकि ओ डिगगन तो बचा रहे मैं डिगगी जाना ए सोच सी जोसे दिमाग वी ते चाल रही सी पर इस समय कोड़े एक हंबले नाल जंगल वी चो बार निकल के खुली जगा विचा गए सजे पासे तिखा मुड मुड गए ते लकड़ दे कपुल दे खड़ खड़ कर दे अचानक खामोश हो गए ते गड़ी दे अचन चेतरुक जानने वोजे आर्थी न दुबारा अग्ये सुट दिता कोचवाने ते मुन्डे दे सा बुरी तरह फुले होए सान दाकिया गड़ी विच नहीं सी ओ अपनी तलवार ते डाक देक थैले समेत गड़ी तो हेठा डिक प्या सी मुन्डे दे बुरीफ केस दामी कुछ पता नहीं सी रुख जा बदमाशा तेरा बेडा गर को होजे खर जा अवाज जंगल विचो आ रही सी तेनू राबदी मार पवे होने तेनू दिनना पता दाकिया होन जंगल तो बार निकल चुक्या सी गुसे नल पक्या होया सी ओधे मुन विचो चाग निकल रही सी हावा विच मुका लहरोंदे होए ओ कोचवान नू गाणा कड रहा सी ये ट्रेस कोडी नहीं हजूर ये ता शेतान कोड़े दी शकल विच आ गया है मैं मी की कर साकदा है कोचवान ने गेहा उन जेसनू ता जे जोडन लगया हफता मी नहीं होया इसलिए बड़ी जल्दी बिदक जान दिये खास करके जदो टला अनुपतर रही होवे ता बिलकुल भी काबू विच नहीं रहें दी हुने ये दी बूथनी ते लवना एक ठीक हो जाएगी दर दर खड़ जा खड़ जा उने ट्रेस कोडी नू केहा जिसने फिर बिदकना शुरू कर देता सी जिननी देर कोचवान कोड़े नू संभाल रहा सी सडक तो तलवार मुंड दा बरीफ केस ते खता दा थैला लब के दुबारा कोड़ा गड़ी विच राख रहा सी डाक या गुसे ना चीक दी वाज विच गाड़ा कर दी जा रहा सी कोचवान ने गड़ी तोर लई ते पता नी क्यों तकरीबन सौ कदम पैदल चल लया कोड़ी नू बुरा पड़ा बोलता रहा ओ उचेक के गड़ी ते चड़के बैठ गया हाला के अजे तक मुंडा खौफ नाल काम पर रहा सी पर जिवे उसनू पता लगया के खतरा टाल गयाई ता उसनू इस सारी कटना इनी रोच के लगन लगी के उसने जोर जोर नल हसना शुरू कर दता जिंदगी जे पहली वारों ने इनी रादा सफर कीता सी ते ओव एक डाक गड़ी विच जिनना खत्रयानाल ओ धो दो चार होया उस दे नतीजे वज़ों सिवाए जाखमी लाक अते मोड़े होते एक छोटे जेह गुमबड़ दे होर कोई खास नुकसान नहीं होया सी उन्हें सिगरेट सु लगाई ते हस्दे हस्दे कहन लगया जिस हिसाब नल तुसी डिगगे सी शुकर करो तो उन्हें टुटी मैं बस डिगगणी वाड़ा सी ते मैंनू पता भी ने लगया के तुसी बहार डिगग गयो मैं ए अंदाजा लगा साकदा के ए पात्चड वेच गड़ी चलोना के में दा हुंदा है डाकिया ने उस दिगालदा कोई जवाब नहीं देता ते रुस्या जया बैठा रहा मुंड़े ने फिर पुछया तुसी कदोक तो इस डाक गड़ी ते डूटी कर रहे हो ग्यारा साल तो अच्छा हर रोज हाँ हर रोज जिवें ही एक डाक पहुंच जान दिये मैस गड़ी ते डाक लाक के वापस चल पेना ते फिर रात नूँ दबारा एही डूटी दिना क्या हो तुँ क्या पहुच रहा मुंड़ा सोचा विच पै गया जेकरे डाकिया रोज ये सफर करदा है ता इस दा हर दिन एंजी आज दी तरह दिलचस्प आदे खतरनाक साहस बादी वेच गुजरदा होवेगा कदे ए बार्फदे तुफान वेच किर जानदा होवेगा कदे कोडे बिदक जानदे होणगे ते कदे डाकूस दी गड़ी उते हमला कर देंदे होणगे इदे कुलता बढ़ियां ही काणियां होणगिया ता कि तो अड़ेनल आकसरी इस तरह देवा के वापर दे रेंदे ने उस दा ख्याल सी के डाकियां हुन आपने बारे उस दी दिलचस्पी वेखके हाट बीतियां सनोनियां शुरू कर देवेगा पर दाकियां ने मुकमल खामुशी तारी रखी इनी देर विच सवेर दे संकेत उगड़ने शुरू होगे चान दी फाड़ी बदला विच किरी होई सी हलके हलके चानन विच हुन दाकिया थक्या होया ते गुसे नल आकड़ा जेरा नजरों लग्या सी लाकड़ा सी जिम्यों अजे तक कोचवा नल खाफा हुए शुकर है पुरा चानन ता होया मुंड़े ने कोचवा नू ते डाकिया थे गुसे थे सर्दी नल ठेर दे चेरे नू वेख के केहा मैंनू ता आप बहुँ सर्दी लग्गी जान दी है सतंबर विचे राता काफी ठंड़गा हो जान दी है पर सूज निकलने बाद निग मेला लाग जान दा है की ख्याल है असी किनी कदेर तक स्टेशन पहुंच जावांगे डाकिये दे मथे ते त्योड़ियां आ गी है ते उसने उक्ताहट नाल मुंडेवाल देख्या ते डांट दे हुए उसनू किहा तु दो मेट चुप नी रह सकदा बहुत जादा बोल रहा है तु मुंडा मायूस होगे चुप हो गया ते बाकी सफर दुरान उसने कोई गालना की थी हुण तक चानन हो चुक्या सी चानमादम हुंदे हुंदे सुर्माई असमान वेच लुक गया सी बदल पीला पया गया तारे तुंदले हो गये पर पूरब अजेमी ठंडा नजर आ रहा सी अते रांग बाकी दे अकाश वरगा ता जो कोई ए विश्वाश ना कर सके के इस वेच सूर्ज छुपया होया सी पर सर्दी हुण मी बरदाश तो बार सी उत्तो डाके दे रवये ने मुंदे दी तबियत नो दबोच लया सी हुण पहला दी तरह चुलबला नहीं सी सगो खासा उदास हो गया सी इस उदासी दे आलम विच उसने अपने इर्दगर्द वेख्या ता सोच्या के इंसान ता इंसान ए द्राख्त ते एक का आतक मी इस शदीज सर्दीदियां राता तो तांगा गई होन गे पामे सूर्ज निकलाया सी पर निकड़ दी बजाय उस दी सुस्ती ठांड दा एहसास वदे रेकरवा रही सी कानियां विच पड़े होई सूर्ज उदे होन दे मंदर दे ओल्ट द्राख्तन दियां चोटियां करना ना लिश्क दियां नहीं सान तरती दे तुप नहीं विची सी ते उनींदे परिंद्य दी परवाद विच कोई खुशी नहीं विखाई दे रही सी रोशनी दे बावजूद सर्दी रात वांग ही काईम सी अबादी शुरू हो चुकी सी निडाल जे होए मुंडे ने एक मकान दियां परदे दार खिड़किया नो वेख के सुचया इन परदे दे पिछे लोग जरूर टलियां दी तनकार तो बेख़वर गुडी नीदे मजे ले रहे होंगे ओ ना ता सर्दी नाल ठार रहे होंगे ते नाही इस डाकिया दे गुसे ते तपाए मन हुस्चे रहे नो वेख रहे होंगे ते जेकर कोई कुडी गड़ी दिया टलियां दी आवास नो के जागवी गई ता तुर तेक नीद पर ये मुस्कराट देनाल करवट बदलके पैर समेट के गल हेठ हाथ राख के मुड हसीन सुपने अवातियां वेच गुम हो गई होवेगी वेजे आर्थी ने तलावाल देख्या जो करदे नेड़े चांकर रहा सी ते उसनो काप पर अते पाइक दा ख्याल आया जिनन दा ठंडे पाणी वेच रहना संपव होंदा है ओजे ख्याल ना वेच गुम सी के डाकिये दिया वाद ने उसनों चौंका देता पदा ये डागड़ी वेच किसे दूजी सवारीनों बेठन देना कनून नी नहीं है ते कियोंकि उस दी अजाजत नहीं है लोग काना कोई काम भी नहीं वेच वाड़न दा हाँ एदे नल मैंनों कोई फार्क नहीं पेंदा एस आच्चा है बस मैंनों एपसांद नहीं ते मैं एच अंधा भी नहीं पसांद नहीं ता फिर तुसी मैंनों पहला क्यों नहीं किया मुंडेनु मी हुनु गुस्सा आ गया दाकिया ने कोई जवाब नहीं दितता ते पहला वांग मुंडेनु कूरदा रहा जदो थोड़ी देर बाद गड़ी रेल वे स्टेशन दे गेटू ते पहुंची ता मुंडेने तकलूफ नाल दाकिये दा शुक्रिया किता ते गड़ी तो उत्तर गया अजे डाक वाली ट्रेन आई नहीं सी सिर्फ एक लम्मी माल गड़ी पटड़ी ते खड़ी सी एंजन वेचे रेल दा ड्राइवर अते उस दा सहाईक टीन दी गंदी जही केतली वेचे चापी रहे सान ओना दे चेरे त्रेन नल पेजे होय सान रेल दियां बोगियां प्लेट फार्म ते सीटा साब गिल्लियां ते ठंडियां सान डागड़ी दे ओन ता कमंड़ा प्लेट फार्म ते एकलोते स्टाल तो चापी रहा सी डाग या आस्तिना वेचे हाथ पाई प्लेट फार्म ते एक सरेत दूजे सरेत अक जान दा ते फिर वापस मुड़ं दा राब जाने ओ किनना ख्यालना वेचे खोया होया सी लोग का नाल जाफिर पत चड़ दिया रापता नाल